नमस्कार दोस्तों पूनम किचिन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे तड़के वाला दही इसकी रेसिपी कुछ इस प्रकार है तो देखिए क्या करना है यह हमने दो कटोरी दही लिया है और इसको हमें अच्छे से फेंट लेना है एकदम क्रीमी टेक् प्रक्टी नहीं होनी चाहिए ताजी दही होनी चाहिए तो देखिए इसको कम से कम दो मिट तक ऐसे इस तरह फेंटना है अब यह अब यह ने फेंट के साइड रख दी आप क्या करेंगे अब यह हम लेंगे कडाई में यह हमने घी लिया है दो चमच गैस का फिले मीडियम है तो देखिए गी गरम हो गया अब हम इसमें डाल देंगे आदा चमच जीरा दो सुखी लाल मिर्च और अच्छे से जीरे को चटकने देना है जीरा चटक गया अब हम इसमें डाल देंगे ये दो हरी मिर्च कट करके बारी कट करीए हमने इसमें डाल दिया है हमने थोड़ा सा एक इंच लगवग अध्रक का टोकड़ा और चेश-चार पांच लेसन की कर लिए चार-पांच खरीपत्ता को बारी कट कर लिया है अब इस अभी चीजों को अच्छे से भूनने दे है अब क्या करेंगे अभी हम इसमें डाल दे इसको बारी कट कर लिया है और इसको बहुत जादा नहीं बूनना है इसको हल्गा हल्गा बूनना है हम इसमें डाल देंगे यह कस्मेरी लाल मिर्च आदा चमच दो पेंच हल्दी आदा चमच दरिया पाउडर आदा चमच कसूरी में थी अभी सभी चीज़ों को डाल के अच्छे से बूब अब हम इसमें डालेंगें आदा अभी क्या करेंगें इसके फ्लाइम हमने बिल्कुल बंद कर दिया है और यह अमने जो दही फेंट के रखा था इसको हम इस कडाई में डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स देब हमने में इसको अच्छे से वारी ही तर के वे से बाzdर है अगर आपने चलाना बंद कर दिया तो यह दई फट जाएगा फिले हम जब हम बंद करें गैस तभी हम डालें दई नहीं तो दई फट जाएगी इस चीज का विसे इस्दियान रखना है अब हम क्या करेंगे यह तड़के वाला दई बंद कर तयार हो गया अब हम इसमें डाल देते हैं अहरा धनिया कट करके तो देखिए हमारा तड़के वाला दही बन कर तयार हो गया है आप इससे बिना सब्जी के भी रोटी खा सकते हो बहुत स्वाधिश्ट बनता है एक बार आप इससे जरूर बना है अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो एंड तक देखने के लिए धन्यवाद